नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल discover new पे। तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, हमने जो है एक General science की लेक्चर सीरीज़ शुरू की है अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो उसका जो फर्स्ट वीडियो है वो हमने अपलोड कर दी है, जिसमें हमने Class 6 के Chapter 1 और Chapter 2 को डिस्कस किया है। तो ये क्लास 2 है, इसमें हम Class 6 के जो Chapter 3 से लेकर Chapter 6 तक 4 chapters इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो की ओर। तो सबसे पहले Chapter 3, Chapter 3 है फाइबर टू फैब्रिक, यानी कि रेशे से कपड़े तक। <clears throat> तो दोस्तों आपने देखा होगा, जब, जब भी आप दुकान को जाते हो, किसी कपड़े की दुकान में जाते हो, तो वहाँ पे बहुत तरह के कपड़े आपको देखने को मिलते हैं और उनकी वैरायटी बहुत अलग-अलग तरह की होती है। तो देखिए जो दोस्तों कपड़ा होता है वो बहुत सी वैरायटी में आज हमारे पास अवेलेबल है। तो वैरायटी इन फैब्रिक्स, हमारा जो टॉपिक 3.1 है वैरायटी इन फैब्रिक्स, तो कितनी तरह की वैरायटी जो है कपड़ों, कपड़ों की वैरायटी हमें आज देखने को मिलती है। तो ये है जैसे कि जूट, कॉटन, जूट और सिल्क, वूल। तो इस तरह, इस तरह से जैसे जूट, कपास, रेशम, ऊन और, और भी सिंथेटिक तरह के यानी कि कृत्रिम जो आपको कपड़े हैं वो देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों जो ये रेशे होते हैं, जो फाइबर होते हैं, तो, तो ये भी दो तरह के होते हैं। तो जितने भी आप आज कपड़े देखते हो जो मार्केट में आज अवेलेबल हैं, वो सभी कपड़े जो है वो रेशे से मिलके बनते हैं। तो हमें इस चैप्टर में हम बेसिकली क्या देखेंगे, एक्चुअली जो कपड़ा है वो किस तरह से तैयार होता है, जो हमारे पास आज हम आपने हमने सभी लोगों ने कपड़े पहने हैं वो किस तरह से इंडस्ट्री में किस तरह से तैयार होते हैं। तो इसमें तो देखिए दोस्तों फाइबर होते हैं, यानी कि सबसे पहले क्या होता है, यहाँ पे हमने एक, मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है। जो कपड़ा होता है, सबसे जो कपड़ा होता है, जो कपड़ा कोई भी जो कपड़ा है जो आप आज डे टू डे लाइफ में यूज़ कर रहे हो, वो किससे मिलके बना होता है, वो मिलके बना होता है धागों से, जिन्हें हम इंग्लिश में यार्न्स कहते हैं, यार्न्स। और वो यार्न्स बने होते हैं फाइबर से, यानी कि रेशे से। तो यानी कि जो कपड़ा है वो बेसिकली किस चीज़ से बना होता है, वो बेसिकली फाइबर से बना होता है, यानी कि रेशों से बना होता है। तो हम ये इस चैप्टर में यही देखेंगे कि रेशों से जो एक कपड़ा है वो किस तरह से तैयार होता है। तो दोस्तों देखिए जो ये रेशे होते हैं यानी कि जो ये फाइबर्स हैं, ये दो कैटेगरीज में हमारे पास अवेलेबल होते हैं। एक होता है नेचुरल फाइबर्स, दूसरे होते हैं सिंथेटिक फाइबर्स, यानी कि प्राकृतिक फाइबर्स, प्राकृतिक रेशे और कृत्रिम रेशे। तो जो ये नेचुरल फाइबर्स होते हैं, the fibre of cotton, jute, silk and wool are obtained from plants and animals, these are called natural fibres. देखिए जो भी ये कॉटन यानी कि जो, जो कपास, जूट, रेशम और ऊन है, ये हमें, हमें कहाँ से, ये नेचुरली हमें प्राप्त होते हैं, तो इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है, नेचुरल फाइबर्स कहा जाता है। वैसे ही सिंथेटिक फाइबर्स क्या होते हैं, जो सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं do not obtain from plant और एनिमल्स, ये किसी भी हमें ना किसी पौधे से मिलते हैं और ना ही हमें किसी एनिमल से मिलते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ हमें एग्जांपल भी देके रखे हैं, फॉर एग्जांपल पॉलिएस्टर, नायलॉन और एक्राइ-, एक्राइलिक, ये ये से किसके एग्जांपल हैं, सिंथेटिक फाइबर के एग्जांपल हैं।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पे किस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि among cotton wool among cotton wool jute and acrylic which one is synthetic fibre. तो आपको वहाँ पे बताना होगा कि इन सब में से सिंथेटिक फाइबर कौन सा है, ठीक है। तो इस तरह से आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो अब देखिए <clears throat> जो कॉटन और जूट है ये हमें ऑब्टेन होते हैं प्लांट से। तो कॉटन ये हमें कहाँ से ऑब्टेन होता है, प्लांट से। वैसे ही जूट के भी क्या होते हैं हमारे पास प्लांट्स होते हैं। पर जो वूल और सिल्क है, जो वूल और सिल्क है ये हमें एनिमल से ऑब्टेन होता है। तो अब जो वूल है यानी कि जो ऊन है वो हमें कहाँ से प्राप्त होती है, फ्लीस ऑफ शीप और goat and also from the hair of rabbit and yak and camel. तो देखिए जो फ्लीस यानी कि जो ऊन होती है किसकी, शीप या फिर गॉट की जो ऊन होती है उससे हमें वूल ऑब्टेन होता है। और साथ ही साथ जो रैबिट है, रैबिट के, याक के और कैमल के, इनके हेयर से भी जो हमें वो वूल ऑब्टेन होती है। तो साथ ही साथ जो सिल्क है वो, वो देखो सिल्क हमें कहाँ से ऑब्टेन होती है, सिल्क हमें ऑब्टेन होती है सिल्क वॉर्म से, यानी कि रेशम के कीड़े होते हैं, ठीक है। और वो क्या करते हैं, एक कोकून बनाते हैं। The silk is from, silk कहाँ से ऑब्टेन होता है, from the cocoon of silk worm, silk worm के कोकून से हमें ऑब्टेन होता है। तो ये जो सेम चैप्टर है, चैप्टर थ्री जो है, ये आपको क्लास सेवन्थ में भी रिपीटेड मिलेगा। तो वहाँ पे भी हम इसके बारे में कोकून, सिल्क वॉर्म के बारे में और थोड़ा डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो यहाँ आप फिलहाल के लिए याद रखिए जो सिल्क है वो किससे ऑब्टेन होता है, हमें एक कीड़ा होता है रेशम का, जिसे हम रेशम का कीड़ा यानी कि सिल्क वॉर्म कहते हैं, उससे हमें ऑब्टेन होता है, सिल्क ऑब्टेन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपसे किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है among which of the following, among which of the following fibre is obtained from animal. तो इनमें से कौन सा ऐसा जो रेशा है जो हमें जानवरों से प्राप्त होता है, जो फिर आपको ऑप्शन दिया जा सकता है wool, wool fibre, silk fibre या फिर कॉटन फाइबर या फिर नन ऑफ द अबव. तो यहाँ पे ऐसे जो एनिमल से हमें जो फाइबर मिलता है वो कौन कौन से फाइबर है, wool fibre and silk fibre. तो इस तरह से आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब चलिए बढ़ते हैं आगे, कॉटन प्लांट्स। अब देखिए, देखिए थोड़ा सा क्लाइमेटिक कंडीशंस के बारे में भी हम देख लेते हैं कि जो ये प्लांट्स होते हैं, जैसे कि कॉटन का प्लांट हो गया, इसके लिए किस तरह की आपके पास जो क्लाइमेटिक कंडीशन होनी चाहिए। तो इसके लिए क्लाइमेटिक कंडीशन की किस तरह की होनी चाहिए, सबसे पहले जो ये कॉटन प्लांट है ये कौन सी सॉइल में लगता है, ये लगता है ब्लैक सॉइल में, ठीक है, इसको आप याद रख लीजिएगा। और साथ ही साथ क्लाइमेट कैसा होना चाहिए, वार्म क्लाइमेट होना चाहिए। तो दो कंडीशन है कॉटन प्लांट के लिए। सबसे पहली कंडीशन है कि ब्लैक सॉइल होनी चाहिए और साथ ही साथ क्लाइमेट किस किस तरह का होना चाहिए, वार्म क्लाइमेट होना चाहिए। अब देखिए एक्चुअली हम क्या करना चाहते हैं, हम एक जो कपड़ा है वो किस तरह से बनता है उस प्रोसेस को देखना चाहते हैं। अब देखिए सबसे पहले क्या होगा, आप क्या करेंगे, जैसे कॉटन प्लांट्स हैं, ये पौधा है कॉटन का, उसको उगाएंगे खेतों में। तो उस खेतों में उगाने की सबसे बेसिक कंडीशन है कि ब्लैक सॉइल होनी चाहिए और कंडीशन क्या वार्म क्लाइमेट होना चाहिए। तो उसके बाद आपका प्लांट तैयार हो जाएगा और उस प्लांट में क्या लग जाएंगे, कॉटन लग जाएंगे। अब हमें क्या करना होगा, उस प्लांट से उन उन कॉटन जो हैं उनको निकालना होगा। तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, जब हम किसी प्लांट से वो उसके कॉटन, जैसे कॉटन का प्लांट है उससे हम कॉटन को अलग कर रहे हैं तो उसको प्रोसेस को कहते हैं गिनिंग। उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, ginning. The process by which fibres are separated from the seeds by combing is called ginning. ठीक है, उस अब हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले हमने पौधा लगाया, उससे हमारा क्या तैयार हो गया, कॉटन तैयार हो गया। अब हम क्या कर रहे हैं, उस कॉटन को उस पौधे से निकाल रहे हैं, तो उस प्रोसेस को बोल रहे हैं गिनिंग। अब देखिए हम धीरे धीरे प्रोसेस को समझने की कोशिश कीजिए। हम धीरे धीरे जो है कंप्लीट कपड़ा बनाने, कपड़े बनने तक के प्रोसेस में पहुंचने वाले हैं। अभी हमने पौधा लगाया, फिर उसमें कॉटन आई, हमने कॉटन को निकाला, किस प्रोसेस से, गिनिंग के प्रोसेस से हमने कॉटन को निकाला, निकाल दिया। अब जिस तरह से कॉटन प्लांट होता है उस तरह से ही कि किस चीज़ का प्लांट होता है, एक जूट का प्लांट भी होता है। तो देखिए जूट के प्लांट के लिए जूट का हमें कहाँ से ऑब्टेन होता है, obtain from the stem of the jute plant. तो जूट का जो पौधा होता है उसके तने से हमें क्या ऑब्टेन होता है, जूट। ठीक है, और इसके लिए क्लाइमेटिक कंडीशन क्या होनी चाहिए जूट के पौधे के लिए, कल्टीवेटेड ड्यूरिंग रेनी सीजन। तो जो रेनी सीजन के दौरान क्या कल्टीवेट किया जाता है, किसे उगाया जाता है, जूट को। ठीक है, और इसके main mainly grown in West Bengal, Bihar and Assam, mainly इन तीन डिस्ट्रिक्ट, इन तीन स्टेट्स में ये जूट जो है पाया जाता है। तो ये दोनों ही इसकी क्लाइमेटिक कंडीशंस में हमने देख ली है। अब हम अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब हमारे पास क्या है, फाइबर। एक्चुअली जो हमारे पास जो है वो फाइबर अवेलेबल है, हमारे पास रेशे अवेलेबल हो चुके हैं। हम हमने क्या करना है, उन रेशे से हमें क्या करनी है, धागे तैयार करने हैं। ठीक है, उन धागों से फिर हम क्या करेंगे, उन धागों से हम कपड़े तैयार करेंगे। ठीक है, the process of making yarns from fibre is called spinning. अब देखिए आपने देखा होगा, जैसे हम जैसे जो फाइबर्स होते हैं उनसे जब धागे तैयार करने के लिए प्रोसेस को क्या कहते हैं, स्पिनिंग। जो चरखे होते हैं, ठीक है, उन चरखों में क्या करते हैं, हम ऊई को काटते हैं, यानी कि जो रू, रुई को, सॉरी रुई को काटते हैं। तो रुई से हम क्या करते हैं, वहाँ पे धागे तैयार करते हैं। ठीक है, उन फिर बाद में क्या करेंगे, उन धागे से हम क्या करते हैं, ऊनी ऊनी कपड़े या रुई वगैरह जो है, रुई से, रुई के धागे से क्या करते हैं, हम कपड़ों को तैयार करते हैं। ठीक है, तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, इस प्रोसेस को कहते हैं स्पिनिंग। तो जो ये स्पिनिंग है ये बहुत तरीके से की जा सकती है, जैसे कि आप चरखे से भी स्पिनिंग कर सकते हो। ठीक है, और आप साथ ही साथ इंडस्ट्री में भी जो स्पिनिंग के लिए जो ऑटोमेटिक मशीन्स होती हैं उनका भी यूज़ किया जाता है, वाइडली यूज़ किया जाता है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के द्वारा। तो वहाँ पर क्या कर, कर दिया जाता है, जो आपके फाइबर्स होते हैं उनसे आपके यार्न्स तैयार किए जाते हैं। अब देखिए फाइबर से आपके यार्न्स तैयार हो गया, अब यार्न से क्या तैयार होगा, फैब्रिक, यानी कि कपड़ा तैयार होगा। अब देखिए यार्न से जब फैब्रिक तैयार होता है, इसके दो प्रोसेस होते हैं हमारे पास।
एक प्रोसेस होता है वीविंग का, दूसरा प्रोसेस होता है निटिंग का, ठीक है। अब ये वीविंग और निटिंग क्या होते हैं, इन दोनों का ही अर्थ क्या होता है, बुनाई, इन दोनों का ही मतलब होता है बुनाई, हिंदी में बुनाई। अब ये बुनाई किस तरह से, अब देखिए बेसिकली इनमें डिफरेंस क्या है, इस वीविंग में और निटिंग में क्या डिफरेंस है। अब देखिए जो वीविंग है इसमें क्या होता है, the process of arranging two sets of yarn together to make a fabric, ठीक है। इसमें दो, दो टू सेट्स ऑफ यार्न यानी कि दो धागे के सेट होते हैं, उनको आपस में जोड़ के जो है फैब्रिक तैयार किया जाता है। और weaving of fabric is done on the looms, either hand operated looms और पावर ऑपरेटेड लूम्स। अब देखिए जो बेसिकली जो वीविंग है इसका यूज़ कहाँ किया जाता है, आपने हैंडलूम्स यानी कि हथकरघा देखे होंगे, अगर आपने नहीं देखे हैं तो इन, ये आप एक बार इंटरनेट पे सर्च कीजिएगा, व्हाट इज़ लूम्स करके सर्च कीजिएगा, फिर इमेजेस देखिएगा, आपको पता लग जाएगा। वो पहले, पहले क्या करते थे, हाथ से कपड़े तैयार करते थे। जब इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुआ था तो उस तरह उसमें क्या होता था, हाथ से आपके कपड़े तैयार किए जाते थे, ठीक है। उनको हम क्या कहते हैं, लूम्स कहते हैं। तो वो लूम्स या तो हैंड ऑपरेटेड होते हैं, पर अब जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें जो लूम्स होते हैं वो पावर ऑपरेटेड होते हैं, ठीक है। तो उसमें किस तरह से कपड़े तैयार किए जाते हैं, उस, उसमें ये इस तरह, इस तरह के कपड़े, यानी कि यदि आपने अभी कोई भी एक रेडीमेड कपड़ा पहना होगा, अगर आप उसको जूम करके देखेंगे तो उस, वो आपको इस तरह का दिखाई देगा, ठीक है। तो इस तरह के, इस तरह का डिज़ाइन जो है वो किस, किस प्रोसेस से हमें ऑब्टेन होता है, वो होता है वीविंग के प्रोसेस से। तो वीविंग क्या होता है, वीविंग में मेजरली जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ है, जो अगर आपने उसमें जो यूज़ की जाती है वीविंग का प्रोसेस। तो दूसरा होता है नीटिंग का प्रोसेस। अब नीटिंग में क्या होता है, देखिए आपने यदि आप किसी कपड़े को हाथ से बुन के तैयार करते हैं, ठीक है, उसके हम क्या कहते हैं, वीविंग कहते हैं, हाथों से बुनाई करना, ठीक है। आपने देखे होंगे बहुत सी स्वेटर होती हैं जो हाथों से बुनी जाती है, तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, नीटिंग कहते हैं। तो इस तरह से जो है इन दो प्रोसेस से क्या किया जाता है, फैब्रिक को तैयार कर दिया जाता है। अब देखिए एट लास्ट समराइज़ कर देते हैं, इस पूरे, पूरे चैप्टर को समराइज़ करते हैं। तो इसमें पूरे चैप्टर में क्या है, सबसे पहले कॉटन रोल्स, कॉटन रोल्स कहाँ होते हैं, हाँ, हम सबसे पहले किस तरह से हमें जो एक फैब्रिक, पूरा फैब्रिक है वो किस तरह से तैयार होता है। सबसे पहले हम पौधों को उगा, उगाते हैं, कॉटन के पौधों को उगाते हैं और कॉटन रोल्स जिससे हमें मिलते हैं। तो कॉटन रोल से क्या करते हैं, उनकी गिनिंग करते हैं और उससे हमें फाइबर यानी कि रेशे मिलते हैं। फिर रेशों, फिर क्या करते हैं, हम एक प्रोसेस स्पिनिंग करते हैं, उन रेशों जो फाइबर्स होते हैं उनकी स्पिनिंग करते हैं और हमें धागे मिलते हैं। फिर उन धागों को क्या करते हैं, या तो वीविंग के प्रोसेस से या फिर नीटिंग के प्रोसेस से, दो प्रोसेस से गो थ्रू करता है वो यार्न, और फिर हमें एट लास्ट क्या मिलता है, हमें फाइबर मिलता है। तो इस तरह से जो अल्टीमेट जो आपको फाइबर है यानी सॉरी फैब्रिक है वो आपको मिलता है, यानी कि कपड़ा मिलता है। अब इस यही ये कंप्लीट चैप्टर में इसी से रिलेटेड है। तो ये था चैप्टर नंबर थ्री। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर की, चैप्टर नंबर फोर।
सॉर्टिंग मटेरियल इनटू ग्रुप्स। तो यानी कि अब अब हमें क्या करना है, जितने भी मटेरियल्स हैं उनको सॉर्ट आउट करना है, यानी कि उनको सॉर्ट करना है, यानी अरेंज करना है। तो आप यदि किसी भी अभी जिस भी कमरे में अगर आप बैठे होंगे, यदि आप किसी कमरे में अभी बैठे होंगे तो आपके सामने क्या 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 होगा, देखिए आपके सामने बेड होंगे, कुर्सियाँ होंगी, टेबल होगा, शीशा होगा और खिड़की होगी, ठीक है। खिड़की में भी शीशा होगा जो ट्रांसपेरेंट होगा, यानी कि उससे आर आर पार जिससे दिखता होगा, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें होंगी और बुक्स होंगी आपके पास, ठीक है। और तो अब हमें जितने भी ये मटेरियल आपके पास अवेलेबल है इनको क्या करना है, इनको आपको आपको सॉर्ट करना है, ठीक है, यानी कि इनको अरेंज करना है। तो हमें अगर मैं आपको बोल दूं कि आप जितनी भी आपके पास ब्लैक कलर की चीज़ें हैं आप उनको एक तरफ रख दीजिए, तो आप मुझे बताइए कि आपके कमरे में ब्लैक कौन कौन सी चीज़ें हैं जो ब्लैक है। तो ये भी क्या हुई, एक तरह की सॉर्टिंग हुई। किसकी सॉर्टिंग? मटेरियल्स की जो आपके पास अवेलेबल है। तो इस तरह से जितने भी मटेरियल्स है वो किस तरह से हम सॉर्ट आउट करते हैं, सॉर्टिंग किस तरह से करते हैं उनकी, तो ये चैप्टर उसी के बारे में है, ठीक है। तो इसमें 4.1 है ऑब्जेक्ट अराउंड अस की, जो आपके पास ऑब्जेक्ट है, किस किस तरह के ऑब्जेक्ट आपके सराउंडिंग में अवेलेबल हैं और किस तरह से आप उनको सॉर्टिंग करते हैं। तो तो जैसे कि मैंने आपको एक कमरे का एग्जांपल दिया, तो अगर मैं आपको बताऊं कि इनमें आप जो लकड़ी की चीज़ें आपके कमरे में हैं, जो चीज़ें लकड़ी की बनी हैं, आप उनको हम मुझे बताइए या उनको लिस्ट आउट कीजिए, तो आप बता देंगे कि कौन कौन सी चीज़ें लकड़ी से बनी हैं। तो ये भी क्या हुई, मटेरियल्स की सॉर्टिंग हुई, ठीक है। अब प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल, अब देखिए सॉर्टिंग हम बेसिकली किस तरह किस बेसिस पे करते हैं, मटेरियल की प्रॉपर्टी के बेसिस पे। जैसे कि मैंने बताया आपको कि उन उन मटेरियल को अलग कीजिए जो कलर में ब्लैक है। तो एक्चुअली जो ब्लैक कलर है वो क्या है, उस मटेरियल की प्रॉपर्टी है कि वो कलर में ब्लैक है। तो जो सॉर्टिंग होती है वो बेसिकली किसके बेसिस पे की जाती है, मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ के बेसिस पे। सबसे पहले अपीयरेंस हो गया कि किस कलर का दिखता है, उस तरह से भी आप मटेरियल को अलग अलग कर सकते हैं। और हार्डनेस की कौन सा कितना सख्त है, कौन सा सॉफ्ट वाला, सॉफ्ट वाली मटेरियल जो उनको आपको साइड रख दीजिए और हार्ड वाले को साइड रख दीजिए या साइड लिस्ट आउट कर दीजिए। तो इस तरह से आप प्रॉपर्टीज़ के बेसिस पे उनको क्या कर सकते हैं, लिस्ट आउट कर सकते हैं। अब देखिए अगला है सॉल्यूबल एंड इनसॉल्यूबल। तो देखिए अब मान लीजिए आपके कमरे में क्या है, एक आपके कमरे में चीनी भी अवेलेबल है और एक और क्या अवेलेबल है आपके कमरे में, और थोड़े से आपके कमरे में जो है कंकड़ अवेलेबल है, ठीक है। मान लीजिए कि आपके कमरे में कंकड़ भी अवेलेबल है। अब आप क्या कीजिए, उन दोनों ही चीज़ों को दो अलग अलग गिलासों में डालिए और घोल दीजिए। अब देखिए आप देखेंगे कि जो चीनी है वो इजीली घुल जाएगी, ठीक है। अब मैं बता, अगर आप बताएं, अगर आप बताना चाहोगे कि इन दोनों मटेरियल में से सॉल्यूबल कौन से हैं, जो इजीली घुल जाते हैं वो कौन से हैं, इनसॉल्यूबल कौन से हैं, तो उनको आप लिस्ट आउट इजीली अब कर सकते हैं, ठीक है। तो वैसे ही substances which completely disappeared in water and और dissolve in water are called soluble. Soluble in water, soluble क्या होता है, घुलनशील पदार्थ जो कम्प्लीटली डिसॉल्व हो जाते हैं वाटर में, हम क्या कहते हैं, सॉल्यूबल पदार्थ कहते हैं, ठीक है। Substance which do not mix with water and do not disappear in water, ठीक है, आर कॉल्ड इनसॉल्यूबल। जो कम्प्लीटली डिजॉल्व नहीं होते, जैसे कि कंकड़ को आपने पानी में मिक्स किया पर वो डिजॉल्व नहीं हुए, वो एज इट इज़ दिखेंगे आपको, वैसे ही दिखेंगे, तो उनको हम क्या बोलेंगे, इनसॉल्यूबल कहेंगे, ठीक है। Some gases are soluble in water, for example oxygen, and some are insoluble in water, ठीक है। कुछ एक गैसेस भी ऐसी होती हैं जो वाटर में सॉल्यूबल होती है। देखिए जो जल में रहने वाले जीव हैं, ठीक है, वो कि वो भी किसका यूज़ करते हैं, वाटर में अवेलेबल ऑक्सीजन का। तो जो ऑक्सीजन होती है वो वाटर में, समुद्र में क्या होता है, वो ऑक्सीजन जो होती है वाटर में घुली हुई होती है, तो ठीक है, वो अपने गिल्स यानी कि गलफड़ों से क्या करते हैं, उस ऑक्सीजन को फिल्टर करते हैं वाटर से और उस ऑक्सीजन को लेके ज़िंदा रहते हैं, ठीक है। तो कुछ एक ऐसी गैसेज हैं जो वाटर में ईजिली सॉल्यूबल हैं, तो फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन हो गया, और बहुत सी ऐसी गैसेज हैं जो सॉल्यूबल नहीं भी है, ठीक है। अब देखिए ऑब्जेक्ट में फ्लोट और सिंक इन द वाटर, इस तरह से भी आप ऑब्जेक्ट जो आपके अराउंड है उनको कैटेगराइज कर सकते हैं कि उस तरह के ऑब्जेक्ट को आप अलग कीजिए जो फ्लोट इजीली फ्लोट कर दे कर सकते हैं, ठीक है। अब फिर अगला फैक्टर आता है ट्रांसपेरेंसी का। अब जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दिया था कमरे में, तो आपके पास दो तरह के शीशे हैं। देखो एक तो वो शीशा है जो आप ड्रेसिंग ड्रेसिंग मिरर जिसे कहते हैं, और दूसरा जो आपकी खिड़की में लगा है। तो जो खिड़की में आपके पास मिरर है वो उससे आप आर पार ईजिली देख पा रहे हो, तो जिससे आप ऐसी चीज़ जिससे आप इजीली आर पार देख सकते हो उसे हम क्या कहते हैं, ट्रांसपेरेंट, ठीक है। दो सब्सटेंसेस और material through which things can be seen are called transparent. For example glass, water, air, plastic etcetera. इनसे आप क्या कर सकते हैं, इजीली आर पार देख सकते हैं, इसलिए इन्हें क्या कहते हैं हम, ट्रांसपेरेंट कहते हैं, ठीक है। थ्रू विच, अब दूसरी तरह की क्या होती है, through which things can not be seen are called opaque. Opaque यानी कि अपारदर्शी। तो देखिए जितने भी ये इसमें वर्ड आ रहे हैं तो आप इनको क्या कर दीजिए, साइड बाय साइड लिखते रह, रहिएगा। तो हम बेसिकली कर, कर क्या रहे हैं, अपनी वोकेबलरी डेवलप कर रहे हैं आने वाली क्लासेस के लिए। उसमें क्या होगा, इन सभी जितने भी ये वर्ड हैं इनका बड़े फ्रिक्वेंटली यूज़ होगा, ठीक है। तब आप जो है उन सभी चैप्टर को बड़ी ईजीली स्मूथली समझ पाओगे, ठीक है। तो आप इनको साथ बात साथ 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 लिखते रहिएगा और साथ साथ याद भी करते रहिएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। The materials through which object can be seen but not clearly are called translucent. अब कुछ मटेरियल होते हैं जिन्हें हम ट्रांसल्यूसेंट कहते हैं, जैसे कि ट्रेसिंग पेपर हो गया। अगर आप एक ट्रेसिंग पेपर को देखोगे तो उससे आप आर पार बड़े क्लियरली नहीं देख सकते हो, ठीक है, आपको धुंधला धुंधला सा दिखाई देगा। तो ऐसे ऑब्जेक्ट जिनसे आपको धुंधला धुंधला दिखाई दे, ठीक है, उन्हें हम क्या कहते हैं, ट्रांसल्यूसेंट कहते हैं। ये ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट कैसे होते हैं, सेमी ट्रांसपेरेंट। सेमी ट्रांसपेरेंट का मतलब क्या होता है कि कुछ हद तक ट्रांसपेरेंट होते हैं पर क्लियरली ट्रांसपेरेंट नहीं होते, ठीक है। अब इस चैप्टर के कुछ एक कीवर्ड्स की ओर हम बढ़ते हैं। तो इस चैप्टर में यूज़ हुई जो कीवर्ड है वो है इनसॉल्यूबल। इनसॉल्यूबल यानी कि अघुलनशील। लस्चर, लस्चर, लस्चर भी एक प्रॉपर्टी होती है, ये भी एक प्रॉपर्टी है। लस्चर होता है चमक, यानी कि उन ऑब्जेक्ट्स को आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं जो चमक, जो, जो चमकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल गोल्ड हो गया, ठीक है, गोल्ड हो गया, डायमंड हो गया, इनकी क्या प्रॉपर्टी है कि ये चमकदार होते हैं, ठीक है। इस तरह से भी आप जो है मटेरियल्स हैं उनको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। फिर जैसे कि मेटल, मेटल किसे कहते हैं हम, धातु को मेटल कहते हैं। ओपेक क्या होता है, अपारदर्शी। ट्रांसल्यूसेंट क्या होता है, सेमी ट्रांसपेरेंट, यानी कि कुछ हद तक जो ट्रांसपेरेंट होता है पर पर कम्प्लीटली ट्रांसपेरेंट नहीं होता। ट्रांसपेरेंट क्या होता है, पारदर्शी, तो ट्रांसपेरेंट होता है पारदर्शी। तो ये थे इस चैप्टर के कुछ एक कीवर्ड्स। तो इस चैप्टर में जितनी भी चीज़ें हमने पढ़ी हैं आप उनसे गो थ्रू हो जाइए, जैसे कि सॉल्यूबल क्या होता है, इनसॉल्यूबल क्या होता है, इसके, ठीक है, वैसे ही ओपेक क्या होता है, ट्रांसपेरेंट क्या होता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो इसमें इंपॉर्टेंट सी हैं, ठीक है, कि ट्रांसल्यूसेंट क्या होता है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर की ओर, चैप्टर नंबर फाइव की ओर, वो है सेपरेशन ऑफ सब्सटेंसेस, ठीक है, मतलब पदार्थों का पृथकीकरण। पदार्थ आप जो सब्सटेंसेस हैं उनको किस तरह से अलग अलग कर सकते हैं। तो मेथड ऑफ सेपरेशन, ठीक है, बहुत से मेथड हैं। तो मान लीजिए आपके पास क्या है, चावल है। तो जब भी आप चावल पकाते हो तो सबसे पहले क्या करते हो, उन चावलों को छांटते हो। आप देखते हो कि उसके अंदर कोई गंदगी तो नहीं रह गई है, ठीक है। तो उनको आप किस तरह से छांटते हो, उनको आप क्या करते हो, हैंड पिकिंग करते हो, यानी कि हाथ से छांटते हो उन्हें, ठीक है। तो इस ये भी क्या है, एक जो सब्सटेंसेस हैं उनका क्या है, सेपरेशन है, यानी कि आप दो सब्सटेंसेस जो हैं उनको आप सेपरेट आउट कर रहे हो, ठीक है। ऐसे कोई भी, तो इस चैप्टर में हम क्या करेंगे, जो किन्हीं भी दो दो सब्सटेंसेस को क्या करेंगे, सेपरेट करने की क्या क्या प्रोसेस होते हैं उन सभी प्रोसेसेस को हम देखेंगे। और आप देखेंगे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उनमें क्या होते हैं, ये प्रोसेस जो होते हैं वो पूछे रहते हैं, ये जो ये प्रोसेस है इनके बारे में पूछा रहता है कि वहाँ पे आपको क्या कर देंगे, उस प्रोसेस की डेफिनेशन दे देंगे और पूछेंगे और बोलेंगे कि ये कौन सा प्रोसेस है, आप उसका उस प्रोसेस का आपको नाम बताना होता है, ठीक है। अब देखेंगे, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले होता है थ्रेशिंग। थ्रेशिंग में क्या होता है, देखो थ्रेशिंग में the process that is use to separate grain from stacks, stacks यानी कि डंठल इन इज थ्रेशिंग, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, थ्रेशिंग क्या होता है, जैसे कि जो डंठल होते हैं उनसे हम जो ग्रेन होता है, अनाज होता है, उसको अलग करने का प्रोसेस। जैसे कि मान लीजिए जो गेहूं है, गेहूं गेहूं से हम अनाज कैसे अलग करते हैं, देखिए गेहूं से अनाज करने के बहुत से तरीके होते हैं। यहाँ देखिए हमने लिखा step one, stacks are beaten. आप क्या कर सकते हो, जो डंठल होते हैं गेहूं के, आप उनको पीट सकते हो, ठीक है, उनको पीट पीट के उनसे अनाज अलग कर सकते हो। दूसरा क्या होता है, with the help of bullocks, bullocks यानी कि बैलों की सहायता से आप बैलों को उसके ऊपर चलाइए और अनाज क्या हो जाएगा, अनाज उससे निकल जाएगा, जैसे कि पहले के ज़माने में किया भी जाता था। और नंबर थ्री है मशीन्स। आजकल देखिए बहुत सी थ्रेशिंग मशीन्स आजकल अवेलेबल है, जो मॉडर्न फार्मर है वो जो इस न्यू टेक्नोलॉजी का बहुत यूज़ करते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें भी जो इस प्रोसेस में भी क्या होता है, जो ग्रेन होता है वो स्टैक से अलग कर दिया जाता है। तो आपसे क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा सकता है, आपको देखिए ये डेफिनेशन देगा और बोलेगा the process that is use to separate grain from the stacks of is called. आपको बहुत से ऑप्शन देगा, जैसे कि आपको बोलेगा थ्रेशिंग, विनोइंग, सेडिमेंटेशन, इस तरह से आपको बहुत से आपको ऑप्शन दे देगा और आपको सही उत्तर पे जो है टिक करना होगा, ठीक है। तो ये थ्रेशिंग की आपने डेफिनेशन देख ली। अब होता है विनोविंग, विनोविंग यानी कि सूप, हिंदी में क्या कहते हैं इसे, सूप भी कहते हैं, ठीक है। Is winnowing is use to separate heavier and lighter components of a mixture by wind और बाय ब्लोइंग एयर, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, देखिए आपने देखा भी होगा जो जब जब भी इतनी ज़्यादा नई टेक्नोलॉजी आई नहीं थी तो उस समय किसान क्या करते थे, फार्मर्स कर, क्या करते थे, जो अनाज होता था। अब देखिए मान लीजिए आपने गेहूँ जो है उनको झाड़ दिया है, ठीक है, बीट बिटन उनको आपने क्या कर दिया है, उनको आपने झाड़ के उसे अनाज अलग कर दिया। अभी भी देखिए जो अनाज है अभी आपको कम्प्लीटली जो है वो अनाज प्राप्त नहीं हुआ है, अभी भी उसमें बहुत सी इम्प्योरिटी है। जो डंठल है उसके बहुत से डंठल के जो बहुत से पार्ट है आपके अनाज के साथ मिक्स हो चुके हैं। अब आपको क्या करना है, अब आपको तो कंप्लीट अनाज, अगर आपको वो अनाज मार्केट में बेचना है तो मार्केट में तो उन्हें क्या चाहिए होगा, उन्हें जो जितने भी उसमें वेस्ट मटेरियल है वो तो नहीं चाहिए, वेस्ट मटेरियल को फिर से अलग करना होगा। तो आपने क्या देखा होगा, उस अनाज को फिर से जो है एक प्रोसेस से गुजारा जाता है, एक प्रोसेस से गुजरना होता है जिसे हम विनोविंग कहते हैं। इसमें क्या करते हैं, अनाज को उठा के सर के ऊपर तक ले जाया जाता है और वहाँ से धीरे धीरे हिला हिला के किसी बर्तन से दूसरे बर्तन में गिरा दिया जाता है। और जो हवा होती है, हवा से हवा से क्या होता है, जो जो भी जो उसमें जो उस डंठल की जो लाइट छोटे छोटे पार्टिकल उसमें आ गए हैं वो क्या हवा के साथ उड़ जाते हैं और आपका जो अनाज है वो इजीली दूसरे बर्तन में नीचे बैठ जाता है। इस तरह से जो है जो फालतू की चीज़ें उसमें ऐड हो गई थी वो इजीली निकल जाती है हवा की हवा से, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, विनोविंग कहते हैं। इंग्लिश में क्या कहते हैं इसे, विनोविंग कहते हैं। वैसे ही एक, एक प्रोसेस होता है सीविंग। सीविंग यानी कि छानना, ठीक है। जैसे कि आप आटे को बनाने से पहले भी क्या करते हैं, छानते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट प्रोसेस होता है सेडिमेंटेशन। देखिए ये ये जो प्रोसेस है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। अब सेडिमेंटेशन क्या होता है, when the when the heavier component in a mixture settles after water is added to it the process is called sedimentation, ठीक है। अब देखिए मान लीजिए, ठीक है, आप किसी पानी को पी रहे हैं और उस पानी में गलती से क्या हो गया है, गलती से उस पानी में कचरा आ गया है, उस जिस पानी जिस जो पानी आपने बोतल में लिया है उसमें बहुत कचरा है। तो आप क्या करेंगे, उस बोतल को चुपचाप साइड में रख देंगे, बिना हिलाए उसे रख देंगे और कुछ देर बाद आप देखोगे जितना भी कचरा है वो उस बोतल में नीचे बैठ जाएगा और जो प्योर वाटर है वो कचरे से ऊपर जो आपको है वो बिल्कुल प्योर वाटर मिलेगा, उसके बाद आप पानी पियोगे। तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, the when the heavier components हैं, when the when the heavier component in a mixture settles after water is added to it the process is called sedimentation. उस प्रोसेस को क्या करो बोलोगे आप, सेडिमेंटेशन बोलोगे, ठीक है। तो तो अगला प्रोसेस क्या है, अगला है डिकेंटेशन। डिकेंटेशन, ठीक है, इसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, निस्तारण। अब देखिए ये ये किस तरह का प्रोसेस है, इसमें ये कैसा प्रोसेस है, ये देखिए ये भी सेम ही प्रोसेस है। इसमें क्या होगा, आपका जो मान लीजिए जो गंदगी है वो नीचे बैठ गई है और वाटर क्या है ऊपर है। अब आप क्या करते हो, जो वाटर है, जो वाटर है आप उसको किसी दूसरे बर्तन में निकाल देते हो और जो गंदगी है वो पहले वाले बर्तन में ही रहती है, ठीक है। मतलब उन दोनों को आपने बिल्कुल सेपरेट आउट कर दिया, तो उसको उसको हम क्या कहते हैं, डिकेंटेशन कहते हैं। देखिए इसमें मैंने क्या एक एरो लगाया है, मीन्स इसी डेफिनेशन का इसमें मैं यूज़ किया है, सेडिमेंटेशन वाली डेफिनेशन का किस तरह से यूज़ किया है। देखिए डिकेंटेशन की क्या डेफिनेशन होती है, when the heavier component in a mixture settles after water is added to it the process is called sedimentation. और सेडिमेंटेशन से थोड़ा सा एडवांस्ड प्रोसेस है decantation, means when the water is removed. अब देखिए जो वाटर था सेडिमेंटेशन प्रोसेस में जो वाटर था, अब उसको हम क्या करेंगे, रिमूव कर रहे हैं। तो दिस प्रोसेस जो हम रिमूव कर रहे हैं और दो अलग-अलग जो सब्सटेंसेज हम अलग-अलग कर रहे हैं, एक, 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 एक बर्तन में आपका कचरा है, दूसरे बर्तन में प्योर वाटर है, तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, डिकेंटेशन प्रोसेस बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से डिकेंटेशन। और नेक्स्ट प्रोसेस है फिल्ट्रेशन। फिल्ट्रेशन का जैसे कि आपको पता है ये भी एक प्रोसेस है, ठीक है, पदार्थों को अलग करने का, सब्सटेंसेस को अलग करने का। अब देखिए डिकेंटेशन की मैंने फिर से यहाँ पे थोड़ी सी डेफिनेशन आपके लिए दी है। Decantation is the process of separation of liquid from solid and other immiscible या फिर नॉन मिक्सिंग लिक्विड, ठीक है। तो ये क्या है डिकेंटेशन की डेफिनेशन। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं हम इवेपोरेशन। इवेपोरेशन क्या होता है, the process of conversion of water into its vapour, ठीक है, इज कॉल्ड इवेपोरेशन। यानी कि जब आप वाटर को इसके वेपर में कन्वर्ट कर देते हैं उसे इवेपोरेशन कहते हैं, वाष्पीकरण कहते हैं। कंडेंसेशन क्या होता है, कंडेंसेशन होता है संघनन, condensation the process of conversion of water vapour into liquid from, from liquid form is called condensation. अब देखिए क्या होगा, यदि आप किसी कोई बर्तन के ऊपर ढक्कन लगा देते हैं और उसको नीचे बर्तन के अंदर पानी रख देते हैं मान लीजिए, और फिर आग जला लेते हैं, नीचे स्टोव ऑन कर देते हैं, तो क्या कुछ टाइम बाद क्या हो जाएगा, भाप बनेगी। जो भाप बनने के प्रोसेस है उसे हम कंडेंसेशन कहते हैं। अब क्योंकि आपने ऊपर से ढक्कन लगाया है तो उस वो भाप क्या है, फिर से फिर से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगी, यानी कि उसकी उस भाप से क्या बन जाएगी, बूंदें बन जाएगी, और बूंदें वापस आपके जो बर्तन है उसमें गिरेंगी। तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, उस वाष्प से जो आपका फिर से लिक्विड बन रहा है उस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, कंडेंसेशन कहते हैं, ठीक है। अब एक, एक चीज़ होती है वो होता है सैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब देखिए सैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होता है, ठीक है। अब सैचुरेटेड सॉल्यूशन की हम बात करते हैं, जिसे हम संतृप्त घोल भी कहते हैं हिंदी में। इसमें क्या होता है, जो लिक्विड है, मान लीजिए आप क्या कर रहे हैं, किसी वाटर में आप चीनी ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो आप उसमें चीनी ऐड करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जब आप और ज़्यादा चीनी उसमें, मतलब वो जो चीनी है वो कम्प्लीटली उसमें नहीं घुलेगी, ठीक है। तो उस प्रोसेस वो, वो क्या हो जाएगा, एक ऐसे पॉइंट तक पहुंच जाएगा जिससे अब इससे ज़्यादा चीनी उसमें क्या होगी, नहीं घुल सकती होगी, ठीक है। तो उस, उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, उस पॉइंट को कहते हैं हम सैचुरेशन पॉइंट, किसका, उस लिक्विड का। तो उसको, तो जो सॉल्यूशन उस समय बनता है उसे हम क्या कहते हैं, सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहते हैं। जैसे कि डेफिनेशन दी है, इस saturated solution is the solution that contains the maximum amount of, ठीक है, the maximum amount of solute that is that is capable of being dissolved. यानी कि सॉल्यूट क्या होता है, घुला हुआ पदार्थ, जो आप, जैसे आप चीनी घोल रहे हैं, सॉल्यूट क्या है यहाँ पे, चीनी है, ठीक है। दो चीज़ें होती हैं, जो भी एक सॉल्यूशन होता है उसमें दो चीज़ें होती है, एक, एक होता है सॉल्यूट, एक होता है सॉल्वेंट, ठीक है। तो देखिए सॉल्यूट क्या होता है, जैसे कि mixture of water and sugar, water and sugar का जो मिक्सचर है उसमें देखिए जो वाटर इज़ सॉल्वेंट, सॉल्वेंट क्या है, वाटर है उसमें। सॉल्वेंट क्या है, जिसमें आप चीज़ को घोल रहे हो, ठीक है, जिसमें आप चीज़ को घोल रहे हो, मतलब विलायक, हिंदी में हम क्या कहते हैं इसे, विलायक भी कहते हैं, जो अपने आप में किसी चीज़ को विलय कर रहा है, ठीक है, उसे हम विलायक कहते हैं, ठीक है। और शुगर क्या है यहाँ पे, जो जिसको आप ऐड कर रहे हो, जिसको आप घोलना चाहते हो, उसे हम क्या कहते हैं, सॉल्यूट कहते हैं, ठीक है। तो देखिए, तो सैचुरेटेड सॉल्यूशन की क्या डेफिनेशन हो गई है, a saturated solution is a solution that contains the maximum amount of solute that is capable of being dissolved, ठीक है, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट यानी कि जितना मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट वहाँ पे डिसॉल्व हो सकता है, ठीक है, उसे फिर जो वो सॉल्यूशन बनता है उसे हम क्या कहते हैं, सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहते हैं, ठीक है। ये था कंप्लीट। अब देखिए इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट जो है ये सारे टर्म्स जो हैं जितनी हमने पढ़ी, जैसे कि saturated solution, condensation, evaporation, decantation, ठीक है, सेडिमेंटेशन, सीविंग, विनोविंग, ठीक है, इन सभी टर्म्स की आपको डेफिनेशन जो है वो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए और ये सभी चीज़ें जो है आपको याद होनी चाहिए विद डेफिनेशन, क्योंकि जब अब फर्दर क्लासेस में क्या होगा, इनकी डेफिनेशन आपको नहीं दी होगी, ठीक है, ये वहाँ पे क्या कर रहे होंगे, इन वर्ड्स को डायरेक्टली यूज़ कर रहे होंगे, ठीक है, इन वर्ड्स को यूज़ कर रहे होंगे, तो इन वर्ड्स को समझ के आपको, इन वर्ड्स को पढ़ते ही आपको याद आना चाहिए कि ये किस प्रोसेस की बात कर रहा है, ठीक है, वहाँ पे इस, इन प्रोसेस को वो दोबारा दोबारा रिपीट नहीं करेगा, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 6 की ओर, चेंजेस अराउंड अस, ठीक है, चेंजेस अराउंड अस, ठीक है। अब देखिए all changes can be reversed, can all changes be reverse. अब देखिए आप अपने आसपास बहुत से परिवर्तन देखते हैं, ठीक है, क्या उन सभी परिवर्तन को आप फिर से दोहरा सकते हैं, मतलब फिर से इनिशियल स्टेज पे वो आ सकते हैं क्या? जैसे कि यहाँ पे मैं एग्जांपल लेता हूँ, दो तरह के प्रोसेस जो हमारे पास अवेलेबल होते हैं। फर्स्ट होता है आयरन, सॉरी फर्स्ट होता है reversible process and second one is irreversible process, ठीक है। अब ये रिवर्सिबल प्रोसेस क्या होता है, the process which can be reversed, ठीक है, ऐसा प्रोसेस जिसे हम फिर से दोहरा सकते हैं उसे हम क्या कहते हैं, रिवर्सिबल प्रोसेस कहते हैं। For example inflation of balloon. अब देखिए अगर आप बैलून को फुलाते हो, हवा भरते हो, तो क्या पहले क्या होता है, देखो बैलून बहुत छोटा सा होता है और उसको फुला देते हो और वो काफ़ी बड़ा हो जाता है, ठीक है। अब आप अगर आप क्या कर दीजिएगा, उसके अंदर से हवा निकाल दीजिए तो वो क्या हो जाएगा, फिर से छोटा हो जाएगा, तो मतलब अपनी इनिशियल जो स्टेज थी उसमें वो फिर से आ जाता है। तो इस तो यहाँ पे क्या हो रहा है, दो देखिए दो स्टेजेस में जो बैलून जा रहा है। फर्स्ट तो वो छोटा था और बाद में क्या कर दिया आपने, हवा भर दी और वो बड़ा हो गया, ठीक है। तो क्या वो उस हवा को निकाल के और फिर से छोटा हो जाता है, मतलब क्या आप वो अपनी इनिशियल स्टेज गेन कर सकता है? बिल्कुल गेन कर सकता है, इसलिए वो प्रोसेस कैसा है, रिवर्सिबल प्रोसेस, ठीक है। जैसे making of aeroplane from paper, आप पेपर से क्या करते हैं, एरोप्लेन बनाते हैं और फिर क्या कर सकते हो आप उस एरो पेपर को फिर से एज इट इज़ आप वो वैसा ही वैसा आप कर सकते हो उसको, मतलब आप क्या कर सकते हो उस पेपर को अनफोल्ड कर सकते हो। आप पहले क्या किया आपने, पेपर को फोल्ड किया और एरोप्लेन बना दिया। अब क्या करो, आप अनफोल्ड कर दो पेपर को, तो एज इट इज़ आपको पेपर मिल जाएगा। तो ये कौन सा किस तरह का प्रोसेस है, ये रिवर्सिबल प्रोसेस है। तो जैसे मेल्टिंग ऑफ आइस, आइस पिघलती है, ठीक है। मान लीजिए आप फ्रीजर में आइस रखते हो, ठीक है, वो क्या बन जाती है, पानी रखते हो और उसकी आइस बन जाती है, ठीक है। अब आप उस उसी आइस को क्या कर दीजिए, धूप में रख दीजिए और फिर से वाटर बन जाएगा। तो ये किस तरह का प्रोसेस है, ये रिवर्सिबल प्रोसेस है। जैसे बॉइलिंग ऑफ वाटर, ये भी रिवर्सिबल प्रोसेस है। स्ट्रेचिंग ऑफ रबड़ बैंड, अब देखिए कोई रबड़ बैंड को आप स्ट्रेच करते हो वो काफ़ी खुल जाता है, लेकिन आप जैसे ही छोड़ते हो अपने इनिशियल स्टेज में आ जाता है। तो ये भी किस तरह का प्रोसेस है, रिवर्सिबल प्रोसेस है, ठीक है। जैसे कि स्ट्रेचिंग ऑफ स्प्रिंग है, स्प्रिंग को आप खींचो वो स्ट्रेच हो जाता है, छोड़ दो तो अपनी इनिशियल स्टेज में आ जाता है। तो इस तरह के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, रिवर्सिबल प्रोसेस कहते हैं, ठीक है। जिनको ऐसे प्रोसेस जिन्हें दोहराया जा सकता है। अब कुछ दूसरी तरह के प्रोसेस होते हैं इरिवर्सिबल प्रोसेस, तो दो process which can can not be reversed, ऐसे प्रोसेस जिन्हें दोहराया नहीं जा सकता। For example burning of paper, अब मान लीजिए आप पेपर को जला दीजिएगा तो इनिशियल स्टेज कैसी पेपर आप उस पर ईजिली लिख सकते हो, उसका जहाज़ बना सकते हो, ठीक है। अब आपने क्या कर दिया, उस पेपर में आग लगा दी और उसकी क्या बन गई, राख बन गई। क्या आप उस राख का जहाज़ बना सकते हो? बिल्कुल नहीं बना सकते। क्या वो अपनी इनिशियल स्टेज में आ सकता है? बिल्कुल नहीं आ सकता। तो ये कौन किस तरह का प्रोसेस हो गया, ये हो गया इरिवर्सिबल प्रोसेस, ठीक है। जैसे कि अब बर्निंग ऑफ फ्यूल, आप फ्यूल यानी कि पेट्रोल, मान लीजिए पेट्रोल को बर्न करते हो, क्या आप जो बर्न करके जो धुआँ निकला है क्या उस धुएँ से आप फिर से पेट्रोल बना सकते हो? बिल्कुल नहीं बना सकते। तो ये भी किस तरह का प्रोसेस है, इरिवर्सिबल प्रोसेस है, ठीक है। जैसे कुकिंग ऑफ फूड, अब कोई फूड है, मान लीजिए सब्जी बना रहे हो आप, आपने कम्प्लीटली कुक कर दी है, ठीक है, कुक कर दी है, क्या अब आप उस सब्जी को फिर से इनिशियल वाली कंडीशन में ला, ला, ला सकते हो? क्या नहीं ला सकते, क्योंकि वो अब सब्जी क्या कुकड हो चुकी है, वो पक चुकी है, ठीक है। तो वैसे ही baking of chapati, growth of plant, formation of formation of flower from bud, ठीक है, falling of leaves from trees, ripening of fruit, ये सभी किसके एग्जाम्पल हैं, इरिवर्सिबल प्रोसेस के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो ये रिवर्सिबल प्रोसेस और इरिवर्सिबल प्रोसेस यहाँ से क्या हो जाता है, चैप्टर सिक्स से इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए क्वेश्चन किसी भी तरह से साइंस में पूछा जा सकता है। देखिए तो आपसे कोई एक प्रोसेस दे देगा वो और बोलेगा is this process reversible, irreversible, या फिर बोथ, या फिर नन ऑफ दीज. इस तरह से आपको चार ऑप्शन देगा और कोई भी एक प्रोसेस दे देगा, तो आपको बताना होगा वहाँ पे कि वो प्रोसेस रिवर्सिबल है या इरिवर्सिबल है।
ठीक है, तो इसी के साथ ही हमारे जो चार चैप्टर है आज यहीं पे ख़त्म हो जाते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में क्या करने वाले हैं हम, नेक्स्ट के आगे के जो चैप्टर्स हैं वो cover करने वाले हैं। तो आप क्या करिएगा, आप जितने भी हमने यहाँ पे छः चैप्टर्स जो General science के Class 6 के पढ़ लिए पढ़ लिए हैं, आप उनको क्या करिए, बार बार रिवाइज़ करिए। और जो मैंने वैसे भी जो हमने क्या किया है, जितनी भी पीडीएफ है ये हमने क्या कर दी अपने टेलीग्राम चैनल पे वहाँ पे अपलोड कर दी है, और टेलीग्राम चैनल का लिंक है वो हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो आपको यहाँ पे खुद से नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप उनको डायरेक्टली प्रिंट आउट कर सकते हो और यहाँ से उन्हें पढ़ सकते हैं। तो अभी यहाँ पे आप Class 6 में देखिए बिल्कुल छोटी छोटी बेसिक बेसिक सी चीज़ें दी हैं। तो जैसे जैसे ही हम क्लास जो क्लासेस का लेवल है वो बढ़ता जाएगा, वैसे ही वैसे ही मोर कॉम्प्लेक्स चीज़ें जो है सामने आती जाएगी और, और अच्छी तरह से आप जो है वो साइंस को समझ पाओगे। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.